नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स न्यूज और मैं हूँ आपके साथ शवी कि आतिक राज़्दा ने इन दौर में एक बार फिर से हत्याकान के संसनी केज घटना सामने आई है जिसमें पैसे के लेंदेन को लेकर सराफा कारोबारी के बेटे अर्विंद का पहले कृष्णा नामा के सूथ खोर ने अपरण किया और फिर पीट पीट कर उसकी हत्या कर दी परिवार तरके सराफा व्यापारी के बेटी की लाश खोड़ाल थाना चेतर में सड़क पर मिली परीजनों के मताबिक अर्विंद सोनी ने अन्य के फोन से आपरण की सूचना दी थी और इसके साथ ही कहाता कि सूथ खोर कृष्णा द्वारा उसका आपरण किया गया है जि इसमें एक वीडियो में दो लोग अर्विंद सोनी के पीछे जाते हुए नजरा रहे हैं फिलाल पुलस सरगर्मी से आरोपी की तलाश में जोटी कई है और जल्द ही हत्याकान की घटना का खुलासा करने का दावा किया जा रहा है बताया है कि अपरण के दरान अर्विंद स काम पर तो यहां से निकलने के बाद जब वह आगे इस गली में गए तो वहां उनके पिछे भागते हुए दो जने गए एक दो जने थे वो गए उसके बाद का घटना करम पता नहीं जब पापा जी देड़ पजे उनको टिफिन देने गए मेडिकल शॉक पर तो वहां से हम कर लगी कि वह सुबे से आए नहीं है फिर उसके आद हमने उनको कॉल लगानी कोजिश करी और फोन उनका बंद आने का उनका खुदी दो धाई वजे के आसपर सफोन आया कि ऐसे से मुझ को कृष्णा नाम का व्यक्ति लेके गया है और उन्होंने वहां पर उनकी लोकिशन करी लिए को लोगे जिए लेकी का शर्च में किस्टना मालवय का ही पता है उनकी प्लन नगारा काम करता है और उनका नहीं था यह गारेंटर थे इसमें अच्छा प्रटेज में सारा है कि कोई वैक्ति उनके पीछे भागती वागया कि अब लोगरा भी किया था इनको कि सरा पारन जैसे किया था कि उस वेश्की सी बात हुई है पहले तो हमसे मना कर रहा है कि हमारे साथ नहीं है और भाइव हुआ यू कि रहते कि मैं उसी के साथ हूँ उन्होंने हमको चुपके से खॉल कर रहा था और लोकेशन बेची ती पर अफिर उसके बात उन्होंने हमसे काह ता कि ना मैं इसको इस से बात करके तक हम चार पंच युश तक में घारा जाओ अशे तो वही तो बहिए तो वहा तो बीस-टी जार कर केते है और यह हमको देर्लाग बोलता है तो फिर आपको कह पता चला कि आपकर केसे लागी कि मैं को यह वेक्ति लेगिया थी फिर उसको पाप किया हुए फिर उसको अदम यह फोन कर रहता है कि वहारे साथ नहीं में पार्टी माया हुँ आपके पापकी बौडि कहा पर रहे हो हैं वहां प्रना कि भाइया की बौडि हमको मिली थी यह देव गोडा रहे हूँ खोड़ पुलिस आपके जल्ब करवारी है हाँ सपोर्ट कर रही है मेरे नाम अभिश्यक मैं उनका चोटा भाई हूँ परसों के दिन थाना एक रपोर्ट प्राप्त हुई ती शाम के समय जिसमें मृतक जो अभी कल इनकी बॉड़ी खुलेल चेट्रम बिली इनके वाईफ और इनके भाई ने आके रिपोर्ट किया था कि वो गए हैं और मिली रहें तो पुलिस ना तत्काल इसमें गुबंसान पं जो है पुलिस ने पुन से बात की और बात की तो बात हो गई और उसने बताया कि मेरे साथ हैं और तक से भी बात उसने करा दी फरीजनों का वैसा बताना था कि उसके साथ ही गए हैं और इनकी दिन में भी उससे बात हो रखी थी तो यह चप चीजें सब प्रकाश में आई और उन्होंने कहा तो उसने का 1-2 घंटे वापस लौट रहें और इसके बाद जो है घरवाले भी संतुष्ट हुए और पुलिस को भी जो सबस्पेक्टर बलराम है उसको ऐसा लगा के ये लौट आए गए उसके बाद इनकी जो है किशना से चुकि परिचा है था तो इनकी प खुलेल थाना चेत अंत्रकत एक गामीन चेत्त में उसकी जो है इनकी बाड़ी मिली और बाद में अडेंटिफाइड हुआ कि बाड़ी उन्हीं की है इस पे जो है ततकाल खुलेल पुलिस और एड़म पुलिस दोनों नहीं जाच उसमें शुरू कर दिये कुछ स्पेक्स को भी पुलिस ने पुश्टाच में लिया है और बाकी जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे सारी अधिकारी सारी टीम जो है इन्वेस्टिकेशन में लगी हुई है और इंवेस्टिकेट करके इसको जो है हम लोग प्रॉपर आरोपिया ग्रफ्तारी भी करेंगे और इसमें इनके पिताजी द्रा जैसा की बताया एक कि यह मृतिक गन्डाष SG थे और इनके सांथ रहा एक करताया late — से इन लोगों ने भी आवे बहुत शूंका नहीं की और उनके इन से नहीं की कुछ 1000 रुपय का ही लेन दे रहे हैं बहुत ज्यादा नहीं है बहुत जादा नहीं है बाकी इन्वेस्टिकरेशन ने पता चले हैं अब तक क्या फार्टेश में एक फुटेज अभी तक मिला है जिसमें वह निकलते हुए दिख रहे हैं घर के बाहर पैदल पैदल अकेले ही जा रहे हैं और उसके भाद बीस सच वी फोटेज हमोग सारे कानली के सारे फोटेज त्लाश कर रहे हैं जैसा कि निक्षीव पर्श में मैं आया था के वह पार में लिए घरवालों से जानी लुप किया कैसा होगी देशिगी नोलेज में दाएं और अभ कोनें इसने के हर आ अगर हम कैमरे की बात करें तो करें 20-25 कैमरे हम लोग अभी तक ऐसा देख चुके हैं जो कल करवर्ट और जो बोर्ड और इस पर मिल रहे हैं तो उन पर सभी में देखा है और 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 वी देख रहे हैं कुछ जैसे इंपुट बिलता है इसको पुछ तो क्या नाम इनको और क्य प्लेस तो से डाव नोट करें ताफ स्मार घब्याद सब्साट है